भारत गौरव आचार्य श्री pulak sagar ji गुरुदेव के प्रवचन और लेटेस्ट धार्मिक भजन व कार्यक्रम निशुल्क देखने व सुनने के लिए हमारे YouTube channel Jinsharnam media को आज ही सब्सक्राइब करें और सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें।
एक बहुत सुंदर लड़की है, बहुत पढ़ी लिखी लड़की है, अपार दौलत है, दहेज लेकर के आएगी। मेरे पास है, मेरी शिष्याएं बहुत हैं, कोई कुमारा हो तो संपर्क करना, है ना। हाँ, हम यही करेंगे ना। कितना खुश हो रहा है। एक बहुत सुंदर लड़की है, उसका विवाह होना है, बहुत खूबसूरत है, बहुत अच्छी है। युवाओं से उत्तर चाहिए मुझे। और एक लड़की ऐसी है जो ज्यादा सुंदर नहीं है, ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं है, सांवली है, ज्यादा दहेज नहीं ला सकती है, लेकिन जो सुंदर है, जो गोरी है, वह गुस्सैल बहुत है, बात बात पे गालियां बकती है, ईंट का जवाब पत्थर से देती है, शेर को सवा शेर बन जाती है। ऐसी एक लड़की है जो बहुत खूबसूरत है, पैसा भी लाएगी, लेकिन तुमसे व्यवहार अच्छा नहीं करेगी, गाली गलौच करेगी। एक सांवली है जो बिल्कुल शांत है और मधुर व्यवहार लेकर जीती है। बताओ युवा, काली वाली शांत लड़की चलेगी या गोरी वाली क्रोध गुस्से वाली लड़की चलेगी? हकीकत में आदमी से मैं पूछना चाहता हूं, यदि युवा कहेगा महाराज कि जो भले सांवली हो लेकिन व्यवहार मीठा हो, जब बोले तो ऐसे बोले कि फूल झरा करते हो, ऐसा बोले कि दिल में उतर जाती हो, मैं सोचता हूं कि हर कोई उस लड़की को पसंद करेगा, लेकिन गोरी और गुस्सैल वाली लड़की को कोई पसंद करने वाला नहीं है। मान्यवर, ना चमड़ी के पीछे लोग भागते हैं, ना दमड़ी के पीछे लोग भागते हैं। लोग यदि भागते हैं, अच्छे स्वभाव के पीछे लोग भागा करते हैं। अच्छा नेचर आदमी का होना चाहिए, अच्छा स्वभाव आदमी का होना चाहिए, घर अपने आप स्वर्ग बन जाएगा। घर को स्वर्ग बना। छोटी छोटी बातें हैं, बातें बहुत छोटी हैं, समझो तो बातें बहुत बड़ी हैं। छोटी छोटी बातों से महाभारत खड़ा हुआ करता है। ऐसा पति हो जो साधन दे या ना दे, पत्नी को सुख जरूर देना चाहिए। ध्यान रखना। बीमार हो तो उसे पूछो, ये नहीं कि हाँ तू डॉक्टर के यहाँ चली जा, दिखा लेना, किसी को भी दिखा लेना। नहीं, पति तो वो महान होता है कि पत्नी का फोन आ जाए कि मैं बीमार हूं, मेरी तबीयत खराब है, यदि सही चाहने वाला हो तो शटर गिराए और पहले जाके उसको डॉक्टर को दिखाए। वो बोले कि चल गाड़ी में बैठ, पहले मैं तेरा इलाज कराता हूँ, क्योंकि ये पैसा भी तो मैं तेरे लिए ही कमा रहा हूँ ना। लेकिन आदमी इतना होशियार है, खुद बीमार रहता है, पत्नी ना सुने तो दस बात सुनाता है, और वो बेचारी बीमार हो जाए तो उसको पूछा नहीं करता है।
अरे आपसे इतना ही मैं निवेदन करना चाहता हूँ, ये महिलाएं हैं ना, ये नारियां हैं, इनको छोटी-छोटी बातों से बहुत बड़ी-बड़ी खुशियां मिला करती हैं। और आदमी की ज़िंदगी वो होती है, बड़े-बड़े कामों से भी छोटी खुशियां नहीं बटोर पाता है। आदमी हमेशा शिकायत से भरा रहता है, तूने ये नहीं किया, तूने वो नहीं किया, तूने वैसा नहीं किया। लेकिन नारी की वो शक्ति हुआ करती है, इन्हें छोटी बात में बड़ा सुख मिला करता है। छोटा सा इनको पूछ लिया जाए, छोटा सा इनको प्रेम से दो शब्द बोल दिए जाएं, ध्यान रखना, दिल से और प्रेम से बोल देना, कंगन एक कंगन रिजेक्ट कर देगी, तुमसे प्यार करना प्रारंभ कर देगी, ध्यान रखना। लेकिन आदमी सोचता है सोने के आभूषण देकर पत्नी खुश हो जाएगी, आदमी सोचता है महंगी कार देने से पत्नी खुश हो जाएगी, आदमी सोचता है सारे महंगे महंगे गहने और कपड़े पहनाओ तो पत्नी सुख खुश हो जाएगी। एक बात ध्यान रखना, ये हिंदुस्तान की नारियां हैं, यहाँ वनवास में भी राम प्यार करे तो सीता को वन भी अयोध्या की तरह दिखा करता है, वह भी उसे स्वर्ग की तरह। प्यार को तरस रहे हैं तुम्हारे घर, पैसे पैसों को नहीं तरस रहे हैं, ध्यान रखना। पैसा किसके पास कम है? सबके पास है। आज लाख दो लाख रुपए कमाना कोई बड़ी बात नहीं हुआ करती है। थोड़ा सा पढ़ लिख जाए, फर्राटेदार इंग्लिश बोले, पांच दस लाख का पैकेज उसको अपने आप प्राप्त हो जाया करता है। अब इतनी बड़ी बेरोजगारी की समस्या नहीं है, आज घरों में समस्या है तो प्यार की समस्या है, प्रेम की समस्या है, मोहब्बत की समस्या है। और ध्यान रखना, मोहब्बत में कुछ नहीं करना पड़ता है, हृदय से प्यार के दो शब्द बोलना पड़ते हैं, ध्यान रखिए। प्रेम घर में हो तो इससे बड़ा स्वर्ग दुनिया में कोई दूसरा नहीं हो। प्रेम को बांट करके रखिए, प्रेम से घर स्वर्ग बनता है।